मलाइका रोड़ा हुई दबंग 3 से भार नमस्कार मैं हूँ जयादवर आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन न्यूज बोल दोस्तों काफी सारी खबरे जरूर आ रही हैं दबंग को लेकर लेकिन आखिरकार मलाइका रोड़ा को क्यों बाहर किया गया है दबंग को लेकर इसके कई सारे कारण सामने आ रहा हैं जिसमें से एक नया कारण फिर से सामने आ आई कारण आई आपको दिखाते हैं वाल मलाइका रोड़ा दबंग 3 से बाहर उचुकी हैं यह बात हमने आपको अपनी कई रिपोर्ट के जरीए बताई है और उनके बाहर उने के पीछे के कई सारे कारण भी हमने आपको बताया थे जिसमें से एक एहम कारण निकल के यह सामने आया था कि अरबाज और मलाइका का डिपोर्ट दरजल खान परिवार के बीच और साथी साथ मलाइका रोड़ा के बीच कहीं नहीं रिष्टों में थोड़ी बहुत खटास जरू किया गया है तो मलाइका के बाहर होने की बीचे का कारण सल्मान खान बताया गया और ये भी बताया गया कि मलाइका की जगा फिर करीना कपूर खान को फिल्म में आइटम गर्ल के तोर पर लिया जा सकता है एक आइटम सॉंग के लिए लिया जा सकता है इसके लावा बड़ी एसिस्ट कर सकते हैं मलाइका के वेटे आहां ऐसी खबरे जोरो पर वायरल रही जी हां घपला यही चल रहा था मलाइका रोडा को लेकर कि उनका आइटम सॉंग रखा जाएगा या नहीं तो महीं अब खबर यह है कि मलाइका रोडा को बिलकुल बाहर कर दिया गया है दबक्त देखने की इच्छा जाहर करते रहें घर मलाइका बले ही दबंग के थर्ड पार्ट से आउट हो गई हो लेकिन अपने रिलेशन्शिप को लेकर काफी खबरों में जी आर्जुन कपूर के साथ हमने रिलेशन्शिप की खबरों पर मलाइका अरोडा ने चुपी भी दोड़ हो रही है अब देखना ये होगा कि दोनों आखिर का शादी करते भी हैं या फिर नहीं अगर शादी करते हैं तो ये शादी कब और कहां होगी ये देखना वाकई में दल्चस्प होगा खेर अभी तक दबंग 3 की शूटिंग की बात की जाए तो दबंग 3 की शूटिंग इसके लावा कैसे फिल्म से जुड़े हुए हैं वो आपने ये भी जाना होगा लेकिन मलाइका अरोडा की जो फिल्म से बाहर का रास्ता उनको दिखा दिया गया है इस पर भी तमाम खबरे वाइरल रही ये थी वो तमाम खबरे ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए आप